दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। इसके साथ ही वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जिसमें से किसी एक को Bihari Media की ओर से एक लकी प्राइज जीतने का मौका मिलेगा। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें।
आज की सबसे बड़ी खबर है, नीतीश कुमार आज लेंगे बड़ा फैसला। कोरोना को लेकर सभी जिलों के डीएम एसपी के साथ हाई लेवल की करेंगे मीटिंग। देश भर में कोरोना वायरस की दूसरी लहर बड़ी तेजी से फैल रही है। इसी वक्त एक बड़ी खबर राजधानी पटना से सामने आ रही है। बिहार सरकार के स्वास्थ्य सचिव प्रत्यय अमृत ने एक बड़ा बयान दिया है। पटना में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान हेल्थ सेक्रेटरी ने कहा कि पिछली बार की तुलना में इस बार कोरोना ज़्यादा खतरनाक है और बड़ी तेजी से फैल रहा है, इसीलिए लोगों को ज़्यादा सावधान रहने की जरूरत है। इसके साथ ही उन्होंने बड़ा बयान दिया है कि राज्य में कोरोना से बिगड़ते हालात को देखते हुए बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आज मंगलवार को सभी जिलों के डीएम, एसपी और एसएसपी के साथ हाई लेवल की मीटिंग करेंगे। साथ ही साथ बता दें कि मंगलवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार दोपहर में 12 बजे से सभी जिलाधिकारी और पुलिस अधीक्षक के साथ बैठक करेंगे और कोरोना से उत्पन्न ताज़ा हालात के बारे में जानकारी लेंगे। सूत्रों की ओर से मिली जानकारी के मुताबिक आज सीएम कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं। कोरोना की रोकथाम को लेकर मुख्यमंत्री कोई बड़ा निर्णय ले सकते हैं। अगली बड़ी खबर, राज्य में मैट्रिक परीक्षा का रिजल्ट कल हुआ जारी, अठहत्तर दशमलव सत्रह प्रतिशत बच्चे हुए पास। जी हां, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने मैट्रिक परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया है। बिहार के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी, शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार और बीएसईबी के अध्यक्ष आनंद किशोर ने संयुक्त रूप से शाम चार बजे दसवीं की परीक्षा का रिजल्ट जारी किया। इस बार मैट्रिक परीक्षा में अठहत्तर दशमलव सत्रह प्रतिशत बच्चे पास हुए हैं। मैट्रिक परीक्षा के टॉप टेन में एक सौ एक स्टूडेंट शामिल है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार बोर्ड की मैट्रिक परीक्षा में इस साल चार लाख तेरह हजार सतासी बच्चे फर्स्ट आए हैं, जिसमें दो लाख सैंतालीस हजार चार सौ छियानवे लड़के और एक लाख पैंसठ हजार पाँच सौ इक्यानवे लड़कियां शामिल हैं। अगली बड़ी खबर, बिहार बोर्ड दसवीं रिजल्ट में लड़कियों का दबदबा। आइए जानते हैं टॉप टेन छात्रों की सूची। जी हाँ, बिहार बोर्ड दसवीं परीक्षा के परिणाम कल घोषित कर दिए गए। इस साल मैट्रिक परीक्षा अठहत्तर फीसदी छात्र पास हुए हैं, जिनमें लड़कियों का दबदबा बरकरार रहा है। बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा में टॉप करने वालों में सिमुलतल्ला आवासीय विद्यालय की दो छात्राओं पूजा कुमारी और शुभ दर्शनी ने चार सौ चौरासी, चार सौ चौरासी यानी कि छियानवे दशमलव अस्सी प्रतिशत अंक हासिल कर राज्य में प्रथम स्थान प्राप्त किया है। इसके अलावा बलदेव हाई स्कूल दिनारा रोहतास के संदीप कुमार ने भी चार सौ अंक प्राप्त करके राज्य में प्रथम स्थान हासिल किया है, यानी तीन टॉपर्स में दो लड़कियाँ हैं। इसके अलावा रैंक टू दीपाली आलोक जो सिमुलतला आवासीय विद्यालय से है, उन्होंने चार सौ तिरासी अंक प्राप्त किए हैं। इसके अलावा rank two Amisha Kumari high school Manikpur Lakhisarai, इनके भी चार सौ तिरासी अंक है। इसके अलावा rank two Tanushree Ritilal high school Begusarai से, इनका भी दूसरा स्थान है, इनका भी नंबर चार सौ तिरासी अंक है। इसके अलावा रैंक टू में पवन कुमार जो कि पुनियार के विद्या मंदिर पटना से है, इन्होंने भी दूसरा स्थान प्राप्त किया है चार सौ तिरासी अंक के साथ। इसके अलावा rank two Utkarsh Narayan Bharti high school Dallu Bigha से भी नालंदा के रहने वाले हैं, इन्होंने भी चार सौ तिरासी अंक प्राप्त किए हैं। इसके अलावा और रैंक टू में प्रियंका भारती जो कि हाई स्कूल औरंगाबाद से है, इन्होंने भी दूसरा स्थान प्राप्त किया है चार सौ तिरासी अंक के साथ। रैंक थ्री में आने वाले Avinesh Kumar R S high school Ballia से है, जो बेगूसराय में है, इनके चौरासी अंक प्राप्त हुए हैं। अगली बड़ी खबर, साधारण परिवार के अभिषेक ने रचा इतिहास, मैट्रिक परीक्षा में बिहार में लाया पांचवा स्थान। जी हाँ, साधारण परिवार में जन्मे अभिषेक ने बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा आयोजित मैट्रिक की परीक्षा में पूरे बिहार में पांचवा स्थान प्राप्त किया है। आरा के कैथोलिक हाई स्कूल के छात्र अभिषेक ने 500 अंकों की परीक्षा में 480 अंक लाकर पूरे बिहार में पांचवा स्थान हासिल कर भोजपुर जिले का नाम रोशन किया है। इसी मेहनत के बदौलत अभिषेक आईएएस बनना चाहता है, जो उसका एकमात्र सपना है। बड़ी खबर, बिहार में भूकंप के तेज झटके पटना, कटिहार, भागलपुर समेत कई जिलों में महसूस किए गए। जी हाँ, बड़ी खबर, बिहार के कई इलाकों में कल भूकंप के झटके महसूस किए गए, जिसके बाद लोग घरों से बाहर निकल गए। इसके अलावा सीमांचल के इलाकों में भी भूकंप के झटके महसूस किए गए। तकरीबन 22 सेकंड तक यह झटका महसूस किया गया। किशनगंज के ठाकुरगंज में काफ़ी देर तक झटका महसूस किया गया। इसके अलावा पटना, भागलपुर, अररिया, कटिहार और किशनगंज में लोगों को भूकंप का एहसास हुआ। बच्चों को लेकर सावधान रहे। बिहार में 48 घंटे में 80 छात्र कोरोना पॉजिटिव पाए गए, ज्यादातर की उम्र 14 साल से कम। जी हां, कोरोना के बढ़ते प्रकोप के बीच लोगों को अपने घरों के बच्चों के स्वास्थ्य को लेकर भी ज़्यादा सतर्क रहने की जरूरत है। बिहार में पिछले 48 घंटे में 80 छात्र कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। चिंता की बात यह है कि इनमें से ज़्यादातर की उम्र 14 साल से कम है। राज्य सरकार से मिले आंकड़ों के मुताबिक शनिवार को 60 छात्र कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। वहीं रविवार को 20 और छात्र कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। कोरोना पॉजिटिव पाए गए ज़्यादातर छात्र राजधानी पटना के रहने वाले हैं। सरकार ने जांच में उनके पॉजिटिव पाए जाने के बाद उन्हें होम क्वारंटाइन कर दिया है। उनके इलाज पर भी नजर रखी जा रही है।
बड़ी खबर, मुजफ्फरपुर में मेगा फूड पार्क खुलेगा, 400 करोड़ का निवेश होगा, इनमें 5000 को मिलेगा रोजगार। जी हाँ, केंद्र सरकार ने बिहार के मुजफ्फरपुर में एक मेगा फूड पार्क खोलने की मंजूरी दे दी है। दिल्ली में कल केंद्रीय फूड प्रोसेसिंग और कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने इसका ऐलान किया है। मुजफ्फरपुर के मोतीपुर में ये मेगा फूड पार्क बनाया जाएगा। नरेंद्र सिंह तोमर ने बताया कि असम चुनाव के दौरान बिहार के उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन ने मांग की थी कि देश में खुले रहे दो मेगा फूड पार्क में से एक बिहार को मिलना चाहिए। केंद्र सरकार ने बिहार सरकार के इस आग्रह को स्वीकार कर लिया है। केंद्रीय मंत्री ने बताया कि मुजफ्फरपुर के मोतीपुर में अठहत्तर एकड़ जमीन पर बनेगा। इसके साथ ही उन्होंने बताया कि इसके लगने से पाँच हजार लोगों को रोजगार मिलेगा। बिहार में बेकाबू हुआ कोरोना, 935 नए पॉजिटिव मिले। पटना में पिछले पाँच महीने का टूटा रिकॉर्ड, 432 संक्रमित की हुई पहचान। जी हाँ, कोरोना ने एक बार फिर से बिहार में भयावह रूप धारण कर लिया है। स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी किए गए अपडेट के अनुसार सोमवार को राज्य में कोरोना के 935 नए मामले सामने आए हैं। सबसे अधिक राजधानी पटना में 432 नए कोरोना संक्रमित मिले हैं। पिछले पाँच महीने में यह सबसे ज्यादा संक्रमित के मिलने का आंकड़ा है। मैट्रिक परीक्षा में बेगूसराय ने रचा इतिहास, टॉप टेन में छह बच्चे। जी हाँ, बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा का रिजल्ट सोमवार को जारी हो गया। रिजल्ट देने के मामले में इस बार बेगूसराय ने दिया है। चेरिया बरियार प्रखंड के श्रीति लाल हाई स्कूल सकरौली की छात्रा तनुश्री ने राज्य भर में सात बच्चों के साथ संयुक्त रूप से द्वितीय स्थान प्राप्त किया है। उन्होंने 500 में से चार सौ तिरासी अंक लाकर अपनी मेधा का परिचय दिया है। इसी तरह एस ए एच उच्च विद्यालय के छात्र अवनीश कुमार तृतीय, सदर प्रखंड के S S R high school Rajaura की छात्रा मनीषा कुमार चौथा और S P S high school Vinodpur की प्रतीप पांचवा, गढ़पुरा प्रखंड के डॉक्टर लोहिया हाई स्कूल मोतरार का छात्र बिजली पंडित छठा व बरौनी प्रखंड के आरकेसी हाई स्कूल फुलबड़िया के छात्र आशीष झा ने दसवां स्थान लाकर जिले का नाम रोशन किया है। बिहार के शहरी क्षेत्र में ट्रेड लाइसेंस लिए बगैर कारोबार करने वाले नपेंगे, सील की जाएगी दुकानें। जी हाँ, राज्य में हर जिले के नगर निगम ट्रेड लाइसेंस लिए बगैर शहरी क्षेत्र में कारोबार करने वालों पर अब शिकंजा कसेगा। नगर निगम ने इसके लिए तैयारी शुरू कर दी है। बिना लाइसेंस के कारोबार करने वालों को चिन्हित करके नोटिस भेजने की प्रक्रिया शुरू की जा रही है। निगम ने स्पष्ट कर दिया है कि अब बिना ट्रेड लाइसेंस के कोई दुकान नहीं चलेगी। ऐसे सभी दुकानदारों को नोटिस जाएगी और इसके बाद भी लाइसेंस नहीं लेने पर दुकान को सील किया जाएगा। सरकारी बसों में खड़े होकर नहीं कर पाएंगे सफर, प्राइवेट बसों में भी 50 फीसदी सीटों पर ही बैठेंगे पैसेंजर। जी हां, बीएसआरटीसी की बसों में खड़े यात्रियों के आने जाने पर पूरी तरह से रोक लगा दी है। बांकीपुर डिपो के मैनेजर अरविंद सिंह ने बीएसआरटीसी के 50 सिटी बसों का निरीक्षण किया और खड़े यात्रियों को बस में चढ़ने से रोकने के साथ साथ बिना मास्क के यात्रा कर रहे 45 लोगों से जुर्माना भी वसूला। अरविंद ने बताया कि जुर्माना लेने का उद्देश्य लोगों को डराना नहीं, बल्कि उनमें जागरूकता पैदा करना है, ताकि यात्रा के दौरान वे बचाव के लिए मास्क का अनिवार्य रूप से इस्तेमाल करें। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि डिपो परिसर में इसकी निगरानी और जुर्माना वसूलने के लिए एक मजिस्ट्रेट के नेतृत्व में फोर्स भी तैनात कर दी गई है। यह टीम बिना मास्क पाए जाने पर 50 से 200 रुपये तक जुर्माना ले सकता है। इसके अलावा सरकार के द्वारा शनिवार रात से जारी निर्देश में प्राइवेट बसों समेत पब्लिक ट्रांसपोर्ट में 50 फीसदी सीटों पर ही सवारी लाने और ले जाने की बात कही है। बड़ी खबर, अभी जारी रहेगा हेलमेट चेकिंग अभियान। हेलमेट नहीं लिया तो खरीद लीजिए, नहीं तो देना होगा एक हजार का फाइन। जी हाँ, हेलमेट खरीदने के बजाय पुलिस के डबल हेलमेट अभियान के खत्म होने का इंतजार कर रहे लोगों के लिए खबर थोड़ी निराशाजनक करने वाली है। 25 मार्च से चलाया जा रहा डबल हेलमेट चेकिंग अभियान अभी जारी रहेगा। ट्रैफिक पुलिस ने इसको लेकर अभी कुछ दिनों तक और अभियान जारी रखने की तैयारी कर ली है। ट्रैफिक नियमों का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ जारी वाहन चेकिंग अभियान में फिलहाल ट्रैफिक पुलिस बाइक सवार और उनके पीछे सवार व्यक्ति का हेलमेट चेक करने का अभियान चला रही है। पुलिस की तरफ से जो लोग डबल हेलमेट नहीं लगा रहे उनसे एक हजार फाइन वसूला जा रहा है। विधानसभा अध्यक्ष को तेजस्वी यादव ने दिया सबूत, विधायकों को पीटने वाले दोषियों को बर्खास्त करने की मांग। बिहार विधानसभा में विधायकों की पिटाई के मामले को एक बार फिर से नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने उठाया है। तेजस्वी यादव ने विधानसभा अध्यक्ष को सबूत के साथ पत्र लिखा है और दोषियों को बर्खास्त करने की मांग की है। तेजस्वी यादव ने पत्र में लिखा है कि नीतीश सरकार द्वारा राज्य की जनता पर बिहार विशेष सशस्त्र पुलिस विधेयक दो हज़ार इक्कीस थोपने के क्रम में विपक्ष के माननीय सदस्य के साथ बर्बर हिंसा का प्रयोग कर सदन के अंदर सैकड़ों पुलिस बल की उपस्थिति में जिस तरीके से विधेयक पारित कराया गया, उसे किसी भी तरह के सामान्य लोकतांत्रिक घटना नहीं माना जा सकता है। विपक्ष के निहत्थे माननीय सदस्यगण शांतिपूर्ण ढंग से धरना प्रदर्शन करते हुए अपने लोकतांत्रिक अधिकारों का प्रयोग करके विरोध कर रहे थे, तो सत्य के सामने आने का संविधान प्रदत्त अपने कर्तव्यों का तो निर्वहन कर रहे थे, जिसकी वो सदस्य बनने समय शपथ लेते हैं। बड़ी खबर, कोरोना संकट को लेकर सरकार के फैसले के खिलाफ सासाराम में बवाल, उग्र छात्रों ने मचाया उत्पात। बिहार सरकार ने 11 अप्रैल तक सभी शिक्षण संस्थानों को बंद रखने का फैसला सुनाया है, जिसमें प्राइवेट कोचिंग सेंटर को भी शामिल किया गया है। सूबे में कोरोना को दोबारा बढ़ते मामलों को देख सरकार ने यह फैसला लिया है, लेकिन इस फैसले से कई ऐसे लोग नाराज भी दिख रहे हैं जो इस पेशे से जुड़े हुए हैं। हम बात कर रहे हैं सासाराम जिले की, जहां कल कोचिंग बंद कराने के मामले ने विकराल रूप धारण कर लिया। छात्रों ने सड़क पर उतरकर आगजनी की व तोड़फोड़ किए। मामले को शांत कराने पुलिस को आंसू गैस के गोले दागने पड़े, साथ ही हवाई फायरिंग भी करनी पड़ी। आपको बता दें कि छात्रों ने आक्रोशित होकर उग्र प्रदर्शन किया और वाहनों के साथ तोड़फोड़ किया। उग्र छात्रों ने कलेक्ट्रेट परिसर के पार्किंग शेड में आग भी लगा दी।
और अंत की बड़ी खबर, 7 अप्रैल को शाम 7 बजे होगा इंटरेक्शन प्रोग्राम। इस साल 12 लाख से ज्यादा कैंडिडेट्स ने कराया है रजिस्ट्रेशन। बोर्ड परीक्षा में शामिल होने वाले स्टूडेंट के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इंटरेक्शन प्रोग्राम परीक्षा पे चर्चा की डेट जारी हो गई है। इस कार्यक्रम का आयोजन वर्चुअल मोड में 7 अप्रैल को 7 बजे किया जाएगा। इस बारे में प्रधानमंत्री ने अपने ऑफिशियल सोशल मीडिया अकाउंट के जरिए जानकारी दी है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि भारत के पहले गृह मंत्री कौन थे? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।